हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग देखने वाले हैं एक्सरसाइज 11.2 से question number 2। The area of a trapezium is 34 centimetre square. एक ट्रेपेजियम है कोई, ट्रेपेजियम कैसा होता है, उसकी कोई दो लाइन जो है वो पैरेलल होती है ना, ये होता है ट्रेपेजियम। कैसे भी साइड का हो सकता है, बस दो लाइन पैरेलल होनी चाहिए, जैसे इसमें हमने दो को पैरेलल बनाया है। ट्रेपेजियम आप ऐसे भी बना सकते हैं, ठीक है। इसमें भी देखो दो साइड पैरेलल हैं, ठीक है, तो दो साइड पैरेलल होनी चाहिए, बाकी दो पैरेलल नहीं होगी चलेगा, ठीक है। तो कैसे भी आप ट्रेपेजियम बना सकते हो, जरूरी नहीं ऐसे ही बनाओ। और ट्रेपेजियम में दो साइड पैरेलल होती है, एक को हम ए मानते हैं और एक को हम बी मानते हैं, ठीक है। और हर ट्रेपेजियम की कुछ परपेंडिकुलर हाइट होती है जिसको हम एच कहते हैं। ये तीन चीजें हमारे ट्रेपेजियम में होती हैं। एक पैरेलल साइड को हम ए मानते हैं, दूसरी पैरेलल साइड को हम बी मानते हैं, और परपेंडिकुलर हाइट एक होती है कुछ को, उसको एच मानते हैं। इसका एरिया दिया गया है, कितना दिया गया है, 34 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसके पहले वाले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 1 में मैंने शायद आंसर में स्क्वायर नहीं लगाया था, वो देख लेना आप लोग, ठीक है। एरिया फाइंड करना था ना टेबल टॉप का, तो उसमें स्क्वायर लगाना है एरिया में, मैंने शायद लगाया नहीं था, लगा देना आप लोग। फिर एरिया दे दिया गया, and the length of one of the parallel side is 10 centimetre. एक पैरेलल साइड की लेंथ दिया, लेंथ दिया है 10 सेंटीमीटर, दोनों में से कोई सा भी एक मान लेते हैं, मान लो ये वाला दिया है 10 सेंटीमीटर, वन ऑफ द बोल रहा है ना, तो दोनों में से कोई एक। And its height is 4 centimetre, और इसकी हाइट कितना दिया हुआ है, 4 centimetre. Find the length of the other parallel side, तो दूसरे पैरेलल साइड की लेंथ बतानी है, ये हमको नहीं पता है, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। कैसे पता चलेगा, देखो मैं आपको एक चीज बताऊं, तरीका हर क्वेश्चन में लगाना है। जब भी कभी आपसे एरिया दे दे और पेरीमीटर दे दे, कुछ भी दे दे इन दोनों में से, और साइड पूछ ले, लेंथ पूछ ले, ब्रेड्थ पूछ ले, हाइट पूछ ले, आपको करना ये पड़ेगा कि जो दिया रहेगा उसको उसके फार्मूले के इक्वल में रखना पड़ेगा, ठीक है। जो दिया है उसको उसके फार्मूले के इक्वल में रखना पड़ेगा, यही तरीका है। तो पहले हम लिखेंगे, एरिया दिया है ना, तो लिखेंगे हम पहले एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम क्या होता है, one by two A plus B into H, यही होता है formula area of the trapezium का, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम दिया गया है, कितना दिया गया है, 30 सेंटीमीटर।
तो जो दिया गया है उसको आप लिखेंगे, थर्टी फोर दिया है, sorry thirty four centimetre square, ठीक है। एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम कितना दिया गया है, थर्टी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब area of the trapezium formula जो होता है उसको आप इसके नीचे लिखना, one by two A plus B into H, ये फार्मूला आप इसके नीचे लिखना और जो दिया गया है उसको वैसे लिख देना थर्टी फोर, ठीक है। अब क्या करेंगे, जो भी दिया रहेगा यहाँ पर ए बी एच जो भी पता है उसको लिख देना। तो वन बाई टू ऐसे ही रहेगा, ए हमको पता है टेन, बी नहीं पता है, बी रहने दो, इंटू एच हमको पता है एट, एच कितना है फोर है, इक्वल टू थर्टी फोर, ठीक है। हमने फार्मूले के इक्वल में रख दिया, वही वहां से बताए थे, जो भी दिया रहे एरिया या पेरीमीटर उसके फार्मूले के इक्वल में जितना दिया रहे उसको रखना पड़ेगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे हम, देखिए यहाँ पर कौन सा सिंबल है, मल्टीप्लाई है ना। अगर कोई सिंबल नहीं होता तो यहाँ क्या होता है, मल्टीप्लाई, और यहाँ भी है मल्टीप्लाई। यहाँ तीन टर्म है और तीनों में मल्टीप्लाई का सिंबल है तो ऊपर नीचे हम काट सकते हैं, ठीक है। टेन प्लस बी को हम दो से नहीं काट सकते, लेकिन चार को काट सकते हैं दो से, ठीक है। टू से जब फोर को काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, टू टू जा फोर ना, तो कितना आ गया ये हमारा, अब वन तो खत्म ही हो गया, वन की कोई वैल्यू नहीं रह गई। ये आ गया टेन प्लस बी इंटू क्या बचा है टू इक्वल टू थर्टी फोर, ठीक है। एक काम और कर सकते हैं आप कि टू को उधर लेके चले जाओ, इधर मल्टीप्लाई में है ब्रैकेट के साथ, उधर जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ten plus B equal to thirty four divided by two, multiply में था उधर डिवाइड में चला गया, ऐसा आप कर सकते हैं। तो ये कट भी जाएगा, कट के कितना आ जाएगा ये, आ, कितना बार जाएगा सेवनटीन बार ना, सेवनटीन टू या थर्टी फोर होता है, कितना आ गया सेवनटीन। तो टेन प्लस बी की वैल्यू कितना आ गया सेवनटीन, तो ब्रैकेट हट ही सकता है, कुछ है नहीं बाहर। तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा सेवनटीन, टेन उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, इधर प्लस का था, और सेवनटीन में टेन माइनस होगा तो सेवन आ जाएगा। सारा सेंटीमीटर में तो ये भी सेंटीमीटर होगा। यही आपका आंसर है। अनदर साइड पता करना था और अदर साइड कितना है माने थे हम बी, और बी जो है हमको पता चल गया सेवन सेंटीमीटर। यही आपका आंसर है। इसको आप और भी कई सारे तरीकों से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। सबसे आसान तरीका हमको जो लगा हम वैसे ही सॉल्व कर दिए। आप कहिए तो एक तरीका और सॉल्व करके दिखा दे आपको यहाँ पर, और कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखो one by two ten plus B into four equal to thirty four. क्या कर सकते हैं हम कि टू से जब आप इसको काटोगे तो ये हो जाएगा टू। अब इस टू का अंदर मल्टीप्लाई होगा ब्रैकेट में दोनों में, अगर आप उधर नहीं ले जाएंगे तो, तो टू टेन हो जाएगा ट्वेंटी प्लस, और टू का बी में मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा टू बी इक्वल टू क्या है थर्टी फोर। तो टू बी इक्वल टू क्या हो जाएगा थर्टी फोर, और ट्वेंटी ट्वेंटी इधर प्लस का है उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो टू बी इक्वल टू क्या आ गया, थर्टी फोर में ट्वेंटी गया तो फोर्टीन, तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा फोर्टीन अपॉन टू, टू से कट गया तो कितना आया सेवन, ऐसे भी बी कितना आया सेवन। एक तरीका और होता है, कहिए तो आपको बता दें या फिर जाने दो, वो तरीका क्या लगा सकते हो कि आप इसका अंदर मल्टीप्लाई कर दो दोनों में, या इसका अंदर दोनों में मल्टीप्लाई कर दो बिना काटे ही, फोर का भी, तब भी सॉल्व कर सकते हैं। ये इक्वेशन हम अपने हिसाब से कैसे भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको ये वाला भी समझ में आया होगा और ये भी समझ में आया होगा। तो हमको बी फाइंड करना था, बी हम फाइंड कर लिए हैं अदर साइड, ठीक है। मिलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, तब तक के लिए जय हिंद।